नमस्कार दोस्तों, मैं Vikash Bhardwaj एक बार फिर आप सभी का मेरे इस वीडियो में स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम लोग Railway Protection Force के Record and Registers के बारे में देखेंगे देखेंगे किस नाम से किस प्रकार के Record को मेंटेन किया जाता है और इसके बारे में संभवतः आशा करूंगा कि एक सवाल आपके एग्जाम में ज़रूर रहेंगे। इस वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि डिस्क्रिप्शन में मैंने Khabri ऐप का लिंक दिया है, जहां पर कि आप मेरे सारे वीडियोस को ऑडियो फॉर्म में सुन सकते हैं। तो आप ज़रूर उस लिंक से विजिट करिएगा, वहां पर RPF LDC channel को ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा ताकि आपको सारी चीज़ों को कम समय में रिवीजन करने में मददगार साबित होगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो आज के इस वीडियो को शुरू करने से पहले जो चीज़ें हम जानने वाले हैं वो RPF एस्टैब्लिशमेंट मैनुअल 2019 में एस्टैब्लिशमेंट से रिलेटेड जो भी रजिस्टर हैं उसके बारे में बताया गया है। तो हम सबसे पहले प्रीलिमिनरी देख लेते हैं। काफ़ी लोगों की जिज्ञासा थी कि सर मैनुअल से किस प्रकार से सवाल आएंगे, तो मैनुअल को पढ़ने के बाद जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वहाँ से भी मैं आपको सारी चीज़ें कवर कर दूंगा। एक एक करके वीडियो आएगा, थोड़ा धैर्य रखिएगा। तो जो सबसे पहला है वो चैप्टर वन में प्रीलिमिनरी प्रारंभिक के बारे में बताया गया है, जिसमें कि शॉर्ट टाइटल एंड कमेंसमेंट के बारे में बताया गया है। तो इस, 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 इसको मैनुअल को क्या नाम दिया गया है? RPF एस्टैब्लिशमेंट मैनुअल 2019 नाम दिया गया है। इसे डीजी महोदय ने किस शक्ति से बनाया है? तो वही under rule 28 of RPF rule 1987 read with section 8 of RPF act 1957। तो आपको यह सवाल पूछा जा सकता है कि RPF का एस्टेब्लिशमेंट मैनुअल जो है डीजी महोदय ने किन-किन शक्तियों को प्रयोग करते हुए बनाया है। और एक करेक्शन स्लिप के बारे में बताया गया है कि एस्टेब्लिशमेंट मैनुअल में जब भी किसी प्रकार का कोई चेंजेस होगा तो एक करेक्शन स्लिप उस पर लगाया जाएगा और उस पर नंबर और डेट दिया जाएगा। तो ये हम लोगों ने ओवरव्यू देखा एस्टेब्लिशमेंट मैनुअल के बारे में। अब हम सीधे चलेंगे अपने टॉपिक पर। यहाँ पर हम ए, ए नाम से जो है, ए से जो रजिस्टर होंगे और ई से, इन दोनों को कवर किया गया है। आगे के वीडियोस में हम क्राइम के रजिस्टर के बारे में देखेंगे। तो ए से जो रजिस्टर मेंटेन हो रहा है वो ए वन रजिस्टर पहला है, जिसे कि आर्म्स स्टॉक बुक कहते हैं कि आर्म्स का किस प्रकार का स्टॉक रखा गया है उसके बारे में इसमें बताया गया है। वहीं RPF A one A register जो है वो arsenal distinguishing number on arms, मतलब आर्म्स पर जो नंबर दिया जाता है उसके बारे में बता रहा है। And A two register ammunition stock book के बारे में बताता है।
और ये कहाँ पर RPF post, RPF armoury और ट्रेनिंग सेंटर, वहाँ पर ये एमुनेशन स्टॉक बुक का मेंटेन किया जाएगा। एंड लास्ट जो ए से रिलेटेड है वो ए थ्री है, daily arms and ammunition issue and return register, जिसमें कि आप ड्यूटी के दौरान जब भी आर्म्स को इशू करवाते हैं और फिर ड्यूटी खत्म होने के बाद आर्म्स को जमा करवाते हैं, जो एंट्री की जाती है उस वो ए थ्री रजिस्टर होता है, जिसे daily arms and ammunition issue and register return register कहते हैं। तो ये ए से संबंधित जो भी रजिस्टर थे उसे एक स्लाइड में कवर किया गया है। ई से संबंधित 26 के आसपास जो हैं बुक्स हैं, जो भी रजिस्टर हैं, उसके बारे में अब हम लोग देखते हैं। तो सबसे पहला जो भी इम्पॉर्टेंट होगा, जो भी इम्पॉर्टेंट होगा उसके आगे मैं वी वी आई लगा दूंगा, आप उसे ध्यान से देख लीजिएगा, आपके सवाल वहाँ से ज़रूर बन सकते हैं। तो पहला जो है वही सबसे important E one register muster roll के बारे में बताता है कि आप जिस प्रकार से काम करते हैं आपका मस्टर रोल मंथली बनता है, तो वो मस्टर रोल के बारे में बताता है। डिस्क्रिप्शन का हम लोग ज़्यादा नहीं लेंगे क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, तो जो काम की चीज़ें हैं उससे मैं डिस्कस यहीं पर करता चलूँगा। चलते हैं ई टू रजिस्टर, जो कि ड्यूटी रोस्टर के बारे में बताता है कि आपकी ड्यूटी किस प्रकार से कहाँ पर कैसे लगी है, आपके नाम, रैंक और यू आई एन नंबर का उसमें जिक्र किया जाता है। वैसे यू आई एन नंबर अब प्रचलन में नहीं है, तो आपका नाम और रैंक उसमें लिखा जाता है, साथ ही साथ आपके ड्यूटी के स्थान के बारे में भी लिखा रहता है। आगे चलते हैं, अगला जो रजिस्टर है वो E four register nominal roll के बारे में है, वी वी आई लगाइए। नॉमिनल रोल में क्या होता है, आपका नाम, पूरा एड्रेस और आपके पार्टिकुलर्स के बारे में बताया जाता है। साथ ही साथ ई फाइव में क्या है, पोस्टिंग रजिस्टर में उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। ई सिक्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है, casual leave register, V V I लगाइए, सी एल रजिस्टर जिसमें होता है। एंड अगला जो है ई सेवन, वो other than, other than C L है। ई सेवन लीव रजिस्टर से संबंधित है, वो भी अदर देन सी एल, ठीक है। एंड साथ ही साथ E seven A leave application form के बारे में होता है। एक लीव एप्लीकेशन फॉर्म होता है, उसमें डिज़ायर्ड इन्फॉर्मेशन होते हैं, उस इन्फॉर्मेशन को आपको फुलफिल करना होता है और आपको अपने सैंक्शन अथॉरिटी के पास जो है उसे देना होता है, ताकि जो है क्या कर ले, वो लीव एप्लीकेशन पर आपके लीव को सैंक्शन किया जाए। तो ये सारी चीज़ें लीव एप्लीकेशन जो ई सेवन ए में बताया गया है। फिर आपको एक बार बता दूं कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऑडियो लेक्चर का लिंक दिया हुआ है, उस लिंक पर आप ज़रूर विजिट करिएगा। वहाँ पर मैंने मोस्ट इम्पॉर्टेंट ट्वेंटी क्वेश्चंस डाले हैं, उसे ज़रूर सुन लीजिएगा और बार-बार सुनिएगा, कम से कम तीन बार ज़रूर सुनिएगा ताकि आपको वो चीज़ें आसानी से याद हो जाए।
चलिए देखते हैं आगे रजिस्टर जो ई सेवन बी है वो लीव सर्टिफिकेट के बारे में होता है। वैसे ये प्रचलन की चीज़ें नहीं है, लेकिन लीव जब आपकी ग्रांट होती है तो उस पर लीव रजिस्टर, लीव सर्टिफिकेट आपको दिया जाता है। उस सर्टिफिकेट पर आपका नाम, किस प्रकार का लीव और कब से कब तक आप छुट्टी पर हैं, वो सारी चीज़ों की विवरणी का मतलब कि सारी चीज़ें डिस्क्राइब की हुई रहती हैं। आइए ई नाइन पर ये रिवार्ड रोल के बारे में बताता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको भी इंपॉर्टेंट रखिए। एंड ई टेन जो है वो रिवार्ड रजिस्टर के बारे में बताता है, ये भी इंपॉर्टेंट है। देखिएगा यहाँ रिवार्ड रोल है, यहाँ रिवार्ड रजिस्टर है। रिवार्ड रोल मतलब आपका नाम उसमें क्या होता है, डिजाइड करके दिया जाता है रिवार्ड रोल में। जैसे आपको रिवार्ड दिया जाए उस रोल में एंट्री करके भेजता है पोस्ट वाला, और जब आपको रिवार्ड मिलता है तो वो रिवार्ड रजिस्टर में मेंटेन किया जाता है। चलिए आगे देखते हैं ई एलेवन जो कि कैलेंडर ऑफ रिटायरमेंट है, उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन आप जानकारी में रखिए। ई थर्टीन मूवमेंट ऑर्डर के बारे में बताता है कि अगर आप एक जगह से दूसरे जगह तक मूवमेंट करते हैं तो वो एक एक अथॉरिटी लेटर होता है कि आपको सरकार ने डिपोर्ट किया है कि आप यहाँ से वहाँ कार्य पर जाएं। तो ये ई थर्टीन तक हमने देखा। आते हैं E fourteen. E fourteen register जो है index of departmental proceedings D and A R register है, बहुत ही इंपॉर्टेंट, वी वी आई लगाइए, आपके एग्जाम में छपेगा सवाल। एंड ई फिफ्टीन जो है index of T A claim, less important है लेकिन इंपॉर्टेंट है। आपको ये सिक्सटीन वाला रजिस्टर सारा इंपॉर्टेंट है। ई सिक्सटीन ए बताता है सस्पेंशन ऑर्डर के बारे में, ई सिक्सटीन बी बताता है revoke of rule one thirty nine point two of R P F rule nineteen eighty seven. तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि ये RPF rule one thirty nine point two जो है वह किस चीज़ से रिलेटेड है। मैं जानबूझ करके यहाँ पर नहीं बता रहा हूँ, आप सर्च करेंगे तो आपको काफ़ी आसानी से वो चीज़ें दिमाग में फिट हो जाएंगी। चलिए RPF ई सिक्सटीन सी जो है वो चार्जशीट मेजर पेनाल्टी जो कि 153 रूल के द्वारा दिया जाता है। वहीं ई सिक्सटीन जी जो है वो चार्जशीट के बारे में बताता है लेकिन रूल 158 के चार्जशीट के बारे में बताता है। आगे चलेंगे हम लोग, ई सिक्सटीन एच जो है ऑर्डरली रूम के बारे में बताता है and E seventeen character and service roll V V I लगाइए। ई एटीन जो है वो इंटर रेलवे ट्रांसफ़र रजिस्टर उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। ई नाइनटीन सेटलमेंट रजिस्टर ये भी उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। वहीं पर ई ट्वेंटी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि ये स्पेशलाइज कैटेगरी में आता है, कंपनसेशन ग्राउंड पर जो अपॉइंटमेंट होता है उस रजिस्टर को ई ट्वेंटी में मेंटेन किया जाता है। आगे देखें तो ई ट्वेंटी वन के बारे में देखें तो रेल सुरक्षा कल्याण निधि के बारे में, आर एस के एन के बारे में वी वी आई हो जाता है। E twenty two post redeployment register के बारे में बताता है, उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। ई ट्वेंटी थ्री इंपॉर्टेंट है, डेपुटेशन के बारे में इसमें बताया गया है। एंड आगे चलेंगे जो इम्पोर्टेंट है अब ई ट्वेंटी फोर जो कि ट्रेनिंग रजिस्टर के बारे में बताता है एंड ई ट्वेंटी सिक्स को भी वी आई करिए, ये R T I register right to information act के बारे में रजिस्टर के बारे में बताता है। जिसने भी आर टी आई का वीडियो नहीं देखा है डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया हूँ, वहाँ पर जा कर के आप आर टी आई वाला वीडियो ज़रूर देखिएगा, राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट के बारे में उसे बताया गया है। तो आज के वीडियो में हम लोगों ने ए और ई से रिलेटेड जो भी रजिस्टर जो इम्पोर्टेंट थे उसके बारे में हमने जिक्र किया है। अगले वीडियो में हम क्राइम से रिलेटेड रजिस्टर लेकर के आएंगे। थोड़ा धीरे वीडियो आ रहा है, आप लोगों से थोड़ा सा रिक्वेस्ट है कि धैर्य बनाए रखिए। अकेला व्यक्ति हूँ, काम करते रहता हूँ, आपके लिए जद्दोजहद कर रहा हूँ, क्योंकि अगर आपकी जीत होती है उसी जीत में मेरी ही भी जीत है। तो इस वीडियो को हम यहीं समाप्त करेंगे। अंत में आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, अपने दोस्तों के बीच सब शेयर ज़रूर करिएगा। कहा जाता है sharing is caring and caring gives you happiness. And at last thanks for watching this video.